जय श्री राम दोस्तों, आ गया हूँ अपने नए ब्लॉग के साथ। तो दोस्तों, आज अपने इस ब्लॉग में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि क्यों मनाया जाता है महापर्व छठ पूजा। दोस्तों, आज मैं बताने जा रहा हूँ छठ पूजा का इतिहास और महत्व। दोस्तों, छठ पूजा का महापर्व उत्तर भारत के कई हिस्सों में मनाया जाता है। ऐसे में हर भारतीय को इस महापर्व के इतिहास के बारे में जानना चाहिए। दोस्तों, आप सभी को पता होगा कि छठ पूजा के दिन सूर्य देवता और छठी मैया की पूजा विधि विधान से की जाती है। लेकिन क्या आप जानते हैं इस पर्व को कब से मनाना शुरू किया गया? भगवान सूर्य की आराधना कब से की जाने लगी? इसका इतिहास बहुत ही पुराना बताया गया है। पौराणिक मान्यताओं के मुताबिक छठ पूजा को सतयुग से जोड़कर देखा जाता है। ऐसी कई कथा मिलती है जिसमें राजा प्रियवंद भगवान राम, पांडवों के अलावा दानवीर कर्ण की कहानी का जिक्र मिलता है। तो चलिए छठ के शुभ अवसर पर इन कहानियों के बारे में जानते हैं। तो दोस्तों, आज सबसे पहले चर्चा करेंगे राजा प्रियवंद ने जो पूजा की थी। आइए जानते हैं। एक पौराणिक मान्यता के मुताबिक राजा प्रियवंद निसंतान थे और उस वजह से परेशानी में थे। इस समस्या को लेकर उन्होंने महर्षि कश्यप से बात की। उस समय महर्षि कश्यप ने पुत्र प्राप्ति के लिए यज्ञ करवाया। इस यज्ञ में बनाई गई खीर को राजा प्रियवंद की पत्नी को खिलाई गई। उसके बाद उनके यहाँ एक पुत्र का जन्म हुआ, लेकिन वह मृत पैदा हुआ। इस वियोग में राजा ने भी अपने प्रण त्याग दिए। उसी समय ब्रह्मा की मानस पुत्री देवसेना ने राजा प्रियवंद से कहा कि मैं सृष्टि की मूल प्रवृत्ति के छठे अंश से उत्पन्न हुई हूँ, इसलिए मेरा नाम षष्ठी भी है। अगर तुम मेरी पूजा करो और लोगों में इसका प्रचार करो तो तुम्हारा भला होगा। उसके बाद राजा ने षष्ठी के दिन विधि विधान से पूजा पाठ किया और उसके बाद उनके यहाँ पुत्र की प्राप्ति हुई। तो दोस्तों, आइए अब जानते हैं श्री राम और सीता ने जो अर्घ दिया था उस कहानी के बारे में। तो दोस्तों, पौराणिक मान्यताओं के मुताबिक लंका के राजा रावण का वध करने के बाद श्री राम जब पहली बार अयोध्या पहुँचे थे, उस समय भगवान श्री राम और माँ सीता ने राम राज्य की स्थापना के लिए छठ का उपवास रखा था और उस समय सूर्य देव की पूजा अर्चना की थी। दोस्तों, तो अब जानते हैं द्रौपदी की कहानी के बारे में, जो द्रौपदी ने व्रत रखा था।
दोस्तों, एक पौराणिक मान्यताओं के अनुसार छठ व्रत की शुरुआत द्रौपदी से मानी जाती है। द्रौपदी ने पांडवों के अच्छे स्वास्थ्य और उनके बेहतर जीवन के लिए छठी मैया का व्रत रखा था। उसके बाद पांडवों को उनका राजपाट वापस मिल गया था। आइए दोस्तों, तो बात करते हैं दानवीर कर्ण की कहानी की, जिसने की थी सबसे पहले छठ पूजा। दोस्तों, महाभारत के मुताबिक दानवीर कर्ण सूर्य के पुत्र थे और वो हमेशा सूर्य की पूजा करते थे। इस कथा के अनुसार सबसे पहले कर्ण ने ही सूर्य की उपासना शुरू की थी। वह रोज स्नान के बाद नदी में जाकर अर्घ्य देते थे। तो दोस्तों, आज अपने इस ब्लॉग में मैंने आपको बताया कि क्यों मनाया जाता है छठ पूजा का महापर्व और इसका इतिहास और महत्व। तो दोस्तों, आप लोगों को हमारा यह वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।
दोस्तों, छठ महापर्व अब कुछ ही दिनों में आने वाला है और आप सभी को छठ पर्व की हार्दिक शुभकामनाएं। दोस्तों, आपको मेरे इस चैनल पर छठ से, दीपावली से जितने भी रिलेटेड वीडियो हैं वो आपको देखने को मिलेगा। सो चैनल को याद से सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन दबा लें। और दोस्तों, अब मिलते हैं आपको अपने नेक्स्ट ब्लॉग में। सो तब तक के लिए जय श्री राम।